जब भी हम ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं या किसी वेबसाइट पर अप्लाई करते हैं किसी परीक्षा के लिए, तो हमको सबसे पहले वहाँ पे इमेज और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए बोला जाता है और उसके लिए एक पर्टिकुलर साइज़ दिया जाता है। इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे टूल्स बताने वाला हूँ जिससे आप चार एम बी या दस एम बी की इमेज को सौ के बी या अस्सी के बी में कन्वर्ट कर सकते हैं, और वो भी बिल्कुल फ्री में। अगर ऐसा कोई सॉफ्टवेयर आपको चाहिए तो आप या तो फोटोशॉप डाउनलोड करते हो या तो किसी पेड वेबसाइट पर चले जाते हो। लेकिन इस वीडियो में दो ऐसे फ्री टूल्स बताने वाला हूँ जो आपके हमेशा काम आएंगे और इसके अलावा और भी बहुत सारे काम उन सॉफ्टवेयर से आप कर पाएंगे। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास एक रैंडम इमेज है जो अभी मैंने क्लिक किया है, और इस इमेज का अगर मैं आपको प्रॉपर्टी चेक करके बताऊंगा तो ये है चार पॉइंट तेईस एम बी की इमेज। अब इसे मुझे कंप्रेस करना है, तो कंप्रेस करने के लिए हमारे पास में दो टूल हैं जो कि फ्री हैं और बहुत तेज़ी के साथ में काम करते हैं। तो ये इमेज के साइज़ को तो कंप्रेस करेंगे ही, साथ में हम इमेज को अलग अलग फाइल फॉर्मेट्स में कन्वर्ट भी कर पाएंगे। कितना आसान है, कितना सरल तरीके से हम इस काम को करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले जो हमारा टूल है वो है एक ऑनलाइन टूल जिसका नाम है स्क्विश डॉट ऐप। देखो यहाँ पे किसी भी इमेज को आपको ड्रॉप करना है या फिर पेस्ट करना है तो बस आपको यहाँ से कंट्रोल सी लेना है और यहाँ वेबसाइट पे जाके कंट्रोल we कर देना है। तो इमेज जैसे ही पेस्ट करोगे आप तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये आपको इमेज दिखने लग जाएगी। मैं थोड़ा सा इसे जूम आउट कर लेता हूँ तो आपको अच्छे से दिखाई दे जाए। यहाँ पे नीचे zoom in and zoom out का ऑप्शन है। अब यहाँ पे देखो इमेज के बीच में एक स्क्रॉल आपको दिख रहा होगा और इसकी साइड में आपको दो टूल दिखेंगे। पहला टूल है यहाँ पे ओरिजिनल इमेज के लिए, ये जो आपको दिख रही है चार पॉइंट चार चार एम बी, और दूसरी साइड में वो इमेज का आपको पार्ट दिख रहा है जो अभी कंप्रेस हो गया है, जिसका साइज कम हो गया है। तो यहाँ पे तो इस वेबसाइट ने खुद से ही 78% साइज को रिड्यूस कर दिया है। यहाँ पे अब जो इमेज हमारे पास है वो है केवल नौ सौ चौरासी के बी की। अब यहाँ पे आप और क्या-क्या कर सकते हैं, देखो एडिट वाले सेक्शन में जाके आप इमेज को अलग-अलग फाइल फॉर्मेट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं और कंप्रेस कर सकते हैं। तो जैसे वेब डॉट पी मैं यहाँ पे लूँगा तो अभी इमेज यहाँ पे कुछ ही सेकंड्स में वेब डॉट पी में कन्वर्ट हो जाएगी। जो लोग ब्लॉगिंग करते हैं, वेबसाइट के ऊपर इमेजेस को अपलोड करते हैं, उनके लिए बहुत बेस्ट फॉर्मेट है। यहाँ पे आप देखोगे तो ब्राउज़र के लिए जो जेपीजी फाइल है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो अब जैसे जेपीजी में कन्वर्ट करेंगे आप तो ये एक पॉइंट दो दो एम बी की रह जाएगी। इसके बाद ब्राउज़र के लिए पीएनजी में अगर आप इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये इमेज तेरह एम बी की बन जाएगी, मतलब बढ़ जाएगी। पीएनजी इमेजेस की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, इस वजह से यहाँ पे ये जो साइज़ है ये कन्वर्ट हो जाएगा। और आप देखेंगे दोनों साइड की अगर क्वालिटी को आप कंपेयर करना चाहें तो इस तरह से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम मॉस जेपीईजी को इस्तेमाल करेंगे और देखिए साइज़ हमारा बहुत कम हो जाएगा। यहाँ पे आपको रिसाइज करने का ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर, अगर आप चाहो तो यहाँ पे अलग अलग मेथड से अपनी इमेज को रिसाइज कर सकते हो। यहाँ पे कुछ प्रीसेट्स दिए गए हैं, जैसे 25% अगर आपको लेना है इन टोटल इमेज का तो 25% हो जाएगा। लेकिन आप देखो कि जैसे आप रिसाइज करोगे तो यहाँ पे मैं आपको जो क्वालिटी दिखा रहा हूँ ये 25% पे इमेज की क्वालिटी ऐसी है, तो जो पीछे टेक्स्ट लिखे हैं ना वो भी ब्लर हो जाएंगे।
तो ये हमारी ओरिजिनल टेक्स्ट क्वालिटी थी, जो हमने रिड्यूस कर दिया क्वालिटी को, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। इस टूल के साथ में बहुत आसानी से किसी भी इमेज की क्वालिटी को रिड्यूस कर सकते हैं। दोनों साइड आपको ये टूल मिलेंगे, तो दोनों साइड के टूल्स का आप इस्तेमाल करके ये सारी चीज़ें कर सकते हो। इधर से भी आप कर सकते हो। जैसे जैसे आप साइज़ को चेंज करोगे तो ये स्क्रॉल आपको इस इमेज पे घुमाना है और आपको साइज़ पता चल जाएगा। डाउनलोड करना बड़ा आसान है, तो सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक करना है, तो ब्राउज फीचर ओपन हो जाएगा विंडोज़ का, और आप इस इमेज को बड़े आसानी से यहाँ पे जाके सेव कर सकते हैं। देखो अभी सेव हो गई और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट टूल है, आपको कुछ भी नहीं करना है इसके लिए। अब हम दोबारा से इस फोल्डर में जाते हैं जहाँ पे हमारी नई इमेज आई, उसका साइज़ चेक कर लेते हैं। तो ये अब सिर्फ रह गया है निन्यानवे के बी, और यहाँ पे जब इसको चेक करेंगे तो ये रह गया है हमारा चार पॉइंट तेईस एम बी। तो ये बहुत बड़ा अंतर है। अब देखो ये तो हो गया ऑनलाइन टूल। अब मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऑफलाइन टूल जो कि बहुत ही बेस्ट टूल है, लेकिन उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता हूँ अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा लगता है।
क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पांच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ।
तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, यहाँ पर आपको ज्वाइन पेन ड्राइव कोर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुँच जाएंगे हमारी ऑफलाइन पेन ड्राइव कोर्स की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक पेन ड्राइव कोर्स दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री ओटीजी और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके पीसी पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60% का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पाँच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पांच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा। तो अब बात कर लेते हैं अपने ऑफलाइन कन्वर्टर के बारे में। ये है फाइल कन्वर्टर डॉट ओ आर जी और इस पे से एक फाइल कन्वर्टर आपको मिलेगा जो आपके कॉन्टेक्स्ट मेन्यू में जाके इंस्टॉल हो जाएगा। मतलब जब आप माउस का राइट क्लिक करेंगे तब ये कन्वर्टर काम करेगा और सिंपल एक क्लिक में आप किसी भी फाइल को कन्वर्ट कर पाएंगे। इमेजेस फाइल को भी बड़े आसानी के साथ में आप कन्वर्ट कर पाएंगे। आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है तो ये कन्वर्टर नीचे इस तरह से डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद ये कन्वर्टर आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा। अब जैसे ही आप किसी भी इमेज फाइल पे जाके राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा फाइल कन्वर्टर का।
यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दिखाई देगा टू जेपीजी का। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक सेकंड के अंदर आपकी जो फाइल है जेपीजी वो कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे ये जो फाइल है हमारे पास कन्वर्ट होके आई है। अब इसकी हम प्रॉपर्टी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये केवल रह गई है आठ सौ चौवालीस के बी की। तो इस इमेज का साइज अगर आपको और भी कम करना है तो फाइल कन्वर्टर पे जाना है, इस तरह से राइट क्लिक करके और कॉन्फ़िगर प्रीसेट्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखो आउटपुट फॉर्मेट दिखाई देगी। तो यहाँ पे अभी हमने आउटपुट फॉर्मेट जेपीजी सेलेक्ट की है। यहाँ पे आपको क्वालिटी दिखाई देगी, क्वालिटी को आप जितना चाहें उतना रिड्यूस कर सकते हैं। तो यहाँ तक हम तीस परसेंट तक ले जाते हैं और इसे यहाँ से सेव कर देते हैं। अब इस बार दोबारा से हम इस फाइल को कन्वर्ट करके देखेंगे जेपीजी में। तो यहाँ पे ये फाइल कन्वर्ट होके आ गई है। अब दोबारा से इसको चेक कर लेते हैं इसका साइज़ क्या रहा है। तो इस बार इस इमेज का जो साइज़ है वो रह गया है केवल बहत्तर के बी। तो इस तरह से आप फाइल कन्वर्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी इमेज के साइज़ को रिड्यूस करने के लिए। इसके अलावा आप अलग-अलग फॉर्मेट में भी फाइल कन्वर्टर की मदद से अपनी इमेज को कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे पीएनजी में, जैसे जेपीजी में, पीडीएफ में और जिप फाइल में। सो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इस वीडियो के जो दोनों टूल हैं वो आपके किस तरह से बहुत काम आए हैं नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।